हेलो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि हॉंडा ने अपनी मिड साइज SUV हॉंडा एलिवेट को भारतिय कार बाजार में लॉंच कर दिया है इस SUV में आपको बहुत ही शांदार फीचर्स देखने को मिलते हैं जैसे की 7 इंच का HD Color TFT Meter Cluster HD Touchscreen डिस्प्ले इसमें हेलो दोस्तों आपका एक बार फिर से सुवागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आज हम आपके लिए एक और बहतरीन वीडियो लेकर आ चुके हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो चलिए बिना किसी देरी के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं होन्डा एलिवेट SUV प्राइस अनाउंस्मेंट लोगों को लंबे समय से इंतजार है और अब कमपनी ने साफ कर दिया है कि आगामी सितंबर में एलिवेट को लॉंच किया जाएगा उससे पहले कमपनी ने एलिवेट की माइलेस डिटेल्स का खुलासा कर दिया है एलिवेट की बुकिंग भी शुरू हो चुकी है और अगले महीने यानी मिड अगस से ग्राहक होन्डा एलिवेट की टेस्ट ड्राइव शुरू होगी फिलहाल लॉंच से पहले हम आपको हुंडई, मारुती सुजुकी, किया, स्कोडा, फॉक्सवेगन, एमजी और महिंद्रा जैसी कमपनियों की पॉपिलर मिर्साइज SUV को टक कर देने आ रही होन्डा एलिवेट के लुक डिजाइन और फीचर्स समिट सारी डिटेल्स बताने जा रही है, होन्डा काज इंडिया ने खुलासा किया है कि एलिवेट SUV के मैन्यूल वेरियंस की माइलेज 15.31 कमपील है, जबकि CVT वेरियंस की फ्यूल एफिसियंसी 16.92 कमपील की है, होन्डा एलिवेट में 40 लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है, जो कि एक बार फुल करान पर मैन्यूल वेरियंस में 612 किलोमीटर और CVT के साथ 689 किलोमीटर की जाइव रेंज देने में सक्षम है, एलिवेट को SV, V, VX और ZX जैसे ट्रिन में पेश किया गया है, होन्डा एलिवेट SUV में एक 5 लीटर का चार सिलिंडर नेचुली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन लगा है, जो की 121 BHP की माक्सिमम पावर आउट्पुट न्यूटन मीटर का पीक टॉप जेनरेट करता है, इस SUV में 6 स्पीड मैन्यूल और 7 स्पीड CVT आटमेटिक ट्रांस्मिशन ओप्शन, होन्डा की इस SUV में हाइब्रिट टेकनॉलजी की कमी महसूस होती है, होन्डा एल 2650 mm है, 2650 mm विल बेस वाली एलिवेट में 220 mm का ग्राउंड क्लियरिंस दिया गया है, लुप और डिजाइन भी एलिवेट के अच्छे हैं, इसमें LED हेड लैंप और टेल लैंप, LED प्रोजेक्टर फॉग लैंप, फैब्रिक अपहोल्स्ट्री, साथ, 40 स्प्लिट रियर सीट् और 17 इंच तक के डॉल टोन डाइमंड कट अलोई भीन मिलते हैं, होंडा एलिवेट SUV के अलग-अलग वेरियंस में अलग-अलग खूबियां हैं, इसमें वाइरलेस आप्पल कारप्ले और एंड्रोइड आटो, मल्ति एंगल रियर व्यू कामरा, 8 इंच का टच स्क्रीन, इ 10.25 इंच HD तच स्क्रीन डिस्प्ले, छे एर बैग, आटो एसी, इंजन पुश बटन स्टार्ट समेप काफी सारी खूबियां है,